Hey guys, welcome back to OptinX Crypto aka Optin Influencers. Channel का नाम थोड़ा सा चेंज किया है, बाकी कुछ भी नहीं बदला है, बाकी कंटेंट वही रहेगा, सारी चीज़ें वैसी ही रहेंगी। तो Telegram को ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। बात करते हैं आज manta के बारे में। हम लोग आज चलने वाले हैं डायरेक्टली manta coin के बारे में, इसके फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट को देखेंगे, फ्यूचर में क्या लग रहा है, इसका एयर ड्रॉप वैसे तो अनाउंस हुआ था, और इसका लॉन्ग टर्म विजन क्या है, क्या ये टिया की तरह भाग सकता है, क्या इसके जो टारगेट्स हैं वो ट्वेंटी डॉलर हो सकते हैं, यहाँ से टू पॉइंट नाइन से डायरेक्ट ये ट्वेंटी चला जाएगा, क्या फिर ये लॉन्ग टर्म में एक अच्छा होल्ड है कि नहीं, दो हज़ार पच्चीस के बुल रन तक क्या इसे रखा जा सकता है कि नहीं। तो सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। इनफैक्ट इसका जो चार्ट है वो मैं अच्छे से बना के बाय टारगेट्स और सेल के साथ सब कुछ आपको वहाँ पर दे दूंगा अपने Telegram पर फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अगर आपने Telegram ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिएगा, ठीक है। Let's start the video. सबसे पहले हम बात करते हैं manta की। तो manta में जैसे मेरे इंडिकेटर ने कॉल, सेल कॉल ये सब वगैरह दिया था टॉप का जब एयर ड्रॉप लॉन्च हुआ था, उसके बाद आप देखोगे बाय कॉल यहाँ पर भी दी थी, which is which was not correct, but this buy call was correct, जो कि एक सपोर्ट के साथ कोइंसाइड भी करता था। तो ये बाय कॉल ने हमें एक अच्छा मौका दिया बाय करने का टू पॉइंट फाइव से two point nine. Manta is up around I guess twenty percent, forty percent, कितना अप है, सत्रह बीस परसेंट, ट्वेंटी परसेंट अप है, ठीक है। तो अगर हम manta में बात करें तो ये एक एरिया है जिसको रिक्लेम करने के बाद, क्यों मैं ये बोल रहा हूँ, क्योंकि ये एरिया था, ये एरिया था, यहाँ पर प्राइस एक्शन अच्छा था, ये इसको रिक्लेम करने के बाद मेरे ख्याल से मिनिमम इतना भागेगा थ्री पॉइंट वन तक। दूसरा आपका ये टारगेट रहने वाला है थ्री पॉइंट थ्री वाला और थ्री पॉइंट एट वाला। तो ये एरियाज़ हैं जो टारगेट के तौर पे आप रख सकते हो। जिन्होंने भी नीचे कहीं पे भी manta को बाय किया वो वेट कर सकते हैं। दूसरे जो लोग शॉर्ट के लिए सोच रहे हैं वो यहाँ शॉर्ट भी कर सकते हैं, manta का एसएल यहाँ पर लगा के थ्री पॉइंट वन का, ठीक है, तो नीचे टारगेट ले सकते हैं। लेकिन ये तब जब मार्केट ही बेरिश लगे, बट अभी मार्केट बेरिश नहीं लग रही, मुझे तो नहीं लग रही है एटलीस्ट ऑल्ट कॉइन के लिए। तो कहीं ना कहीं मैं शॉर्ट की जगह लॉन्ग ढूंढूंगा। एक बार ये रिक्लेम कर देता है छोटे टाइम फ्रेम्स में तो मेरे ख्याल से यहाँ पे लॉन्ग बनाने की जरूरत है रेदर देन शॉर्ट। आप दूसरी बात कर लेते हैं एयर ड्रॉप को लेकर, तो उसकी भी बात करेंगे। पहले आप मार्केट manta का जो मार्केट कैप है वो देख लो, सात सौ चालीस मिलियन के अराउंड है। तो अगर मैं लॉन्ग टू लॉन्ग बात करूं कि manta का लॉन्ग टर्म विजन क्या होगा, कितना इसका मार्केट कैप जा सकता है, तो अगर हम बात करें इस प्रोजेक्ट के बारे में, थोड़ा सा हम प्रोडक्ट प्रोजेक्ट के बारे में देखेंगे। Modular ecosystem for web three, Users can build and deploy any Solidity-based decentralized application on Manta and leverage its technology stack to deliver faster transaction speeds than an L one and lower gas cost than L two. देखिए, काइंड ऑफ manta का जब एयर ड्रॉप हुआ था, जिसको फार्म किया था, मैंने भी किया था, तो काइंड ऑफ हम लोग डिसअपॉइंटेड थे क्योंकि उतना एयर ड्रॉप नहीं मिला था। लेकिन हाँ, उन लोग को मिला था जिनके पॉइंट ज़्यादा हो गए थे, जिनका यहाँ पर अच्छा खासा रिवॉर्ड सिस्टम, रिवॉर्ड्स इकट्ठे हो गए थे, तो उनको मिला है अच्छा खासा, लोगों को बहुत बड़ा एयर ड्रॉप मिला है। बट manta में थोड़ा सा लोग इसलिए नाराज़ भी थे। काइंड ऑफ मेरे ख्याल से manta का जो मार्केट कैप है मैं एक्सपेक्ट करूंगा बुल रैली में फाइव बिलियन या फोर बिलियन के अराउंड, और अभी चल रहा है सात सौ चालीस बिलियन। तो अगर हम उसके अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ से five x to four x आपको मिलने वाला है manta में, ठीक है। अगर हम लॉन्ग टर्म में चार्ट को देखें, क्लीन चार्ट वाले को, तो हम नया एकदम नए सिरे से अगर चार्ट ड्रॉ करते हैं तो फिब के अगर हम पॉइंट्स देखते हैं तो हमारे पास अराउंड अराउंड पॉइंट सिक्स वन एट। अगर हम यहाँ से भी नहीं देखते, हम यहाँ से जहाँ रैली स्टार्ट हुई थी वहाँ से देखते हैं तो हमें पॉइंट सेवन एट सिक्स से एक बाउंस देखने को मिला था।
अगर आप देखोगे यहाँ से, और फिर यहाँ पर ये एक एरिया था जहाँ पर पिछली बार शॉर्ट का मोमेंटम बना था, इस बार ये हो सकता है रिटेस्ट करने आया, यानी 2.8 2.79 और वहाँ से बाय कर ऊपर भागे। तो मेरा जो टारगेट अभी के लिए फिलहाल रहने वाला है तीन डॉलर तो मिनिमम रहने वाला है। दूसरा आपका ये 3.24 यानी 3.3 जो मैंने आपको अभी पिछले चार्ट में भी बताया था, ये एरिया कोइंसाइड कर रहा है पॉइंट थ्री एट टू के रेजिस्टेंस के अराउंड, तो कहीं ना कहीं वहाँ तक के टारगेट आप ले सकते हो अगर आप लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म कुछ भी बिल्ड कर रहे हो। अब बात करते हैं हम लोग कि क्या ये टिया जैसी रन कर सकता है, तो मेरे अकॉर्डिंग टिया जैसी रन कर सकता है क्योंकि एयर ड्रॉप है, बड़ा एयर ड्रॉप था, लोगों को काफ़ी ज़्यादा मिला है। और अगर हम इसको ट्रेंड बेस के साथ देख लें तो हमें लगता है कि मिनिमम मिनिमम ये कितना जा सकता है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर आप रख सकते हो 5.49 का टारगेट इसका मिनिमम होने वाला है। ये आने वाले दिनों में इतना कर सकता है, इतना तो मिनिमम करेगा ही। बाकी मुझे लगता है मैं ज़्यादा लेवल्स यूज़ नहीं करता, तो मुझे दूसरा लेवल एक ही दिखता है जो कि है 9.418 वाला, ठीक है। तो ये दो एरियाज़ हैं जिनके लिए मैं टारगेट्स के लिए सोचूंगा manta में। अगर आपको यहाँ पर लॉन्ग बिल्ड करना है, आपको बाय करना है स्पॉट में, तो आप बाय करने के लिए अगर आप सोच रहे हो तो manta को काइंड ऑफ बाय कर सकते हो, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको ये डिस्काउंट में ही मिल रहा है, ठीक है। अगर हम इसको डिस्काउंट और वो देखें कि ये कहाँ आपको मिल रहा है, देखिए एकदम पॉइंट फाइव के एरिया के राउंड ही है, ठीक है। तो डिस्काउंट पे ही आपको मिल रहा है, ये आपको डिस्काउंट पे ही मिल रहा है, पॉइंट फाइव के एरिया के डाउन है, तो आप यहाँ कहीं भी डाउन में लो, यानी 2.9 से नीचे कहीं भी ले रहे हो डिस्काउंट में मिल रहा है, ऊपर आपको थोड़ा सा प्रॉफिट में मिल रहा है, थोड़ा प्रीमियम में मिल रहा है, ठीक है। तो ये मैं सिंपल एक टूल लगाता हूँ जब मुझे देखना होता है कि हम कहीं ना कहीं मतलब, अ, नीचे ले रहे हैं कि नहीं, ऊपर तो नहीं ले रहे हैं कई चीज़ों को, तो ज़रा सा पॉइंट फाइव का फिब लगाओ और सिंपल सा देख लो कि भाई क्या लग रहा है। तो अभी के लिए तो मुझे लगता है कि यहाँ तक की मार्केट जा सकती है और उसके अकॉर्डिंग पॉइंट फाइव का फिब हमें यहाँ तक का टारगेट देता है 3.79 का। उसके अलावा 5.48 और 9.18 डॉलर का मेरा टारगेट manta में रहने वाला है। अगर आप और लॉन्ग टर्म देखना चाहते हो तो एक बार मैं और आपको फिब लगा के दिखा देता हूँ कि अगर हम बहुत ज़्यादा मोटा-मोटा बात करते हैं, इसमें रैली हो जाती है तगड़ी, तो हम कहाँ तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं manta में। तो मेरे ख्याल से ये बारह डॉलर और चौदह डॉलर के भी टारगेट आपको देने के काबिल है, ठीक है। तो बारह डॉलर भी आपको दे सकता है, बट इसके लिए यही होगा कि जो आपके पास ऑल्टरनेटिव है और ऑल्टरनेटिव है, आप टिया देख सकते हो, टिया काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है, आप डायमेंशन भी देख सकते हो, बहुत अच्छा टोकन रहा है, आप इनफैक्ट जब देख सकते हो, जब भी एक अच्छा टोकन रहा है जिसका एयरड्रॉप हुआ है और काफ़ी ज़्यादा नीचे है, ठीक है। तो जब को भी एक्यूमुलेट किया जा सकता है। दूसरा आप कर सकते हो, एक और बहुत बढ़िया टोकन मैं आपको बताता हूँ जिसका नाम है XAI, और ये लॉन्च हुआ था अभी रिसेंटली। मैंने इसकी कॉल भी इनफैक्ट आप लोग को दी थी। अब देखो, अब इसको मैं चेंज करूंगा, देखना कितना प्रॉफिट हुआ होगा आपका। चालीस परसेंट ये अप है पॉइंट सेवन थ्री के एरिया के अराउंड। यहाँ पर मैंने बाय कॉल दी थी XAI की। तो अगर आप लोगों ने XAI नहीं बाय किया तो XAI में तो बहुत बढ़िया, इसकी तो मैं परफेक्ट जो नोड रनिंग होती है वो भी कर रहे हैं और हमारे क्लाइंट्स भी इसकी नोड रन कर रहे हैं, उन्हें रिवॉर्ड मिलता है XAI का आराम से। और अगर आपने भी अर्ली में XAI का जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी थी, अगर आपने भी किया होता तो आपको भी मिला होता, क्योंकि मैंने अपने Telegram पर आप लोग को बताया था। Telegram पे जुड़ने से यही फ़ायदा है कि वहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको फ्री में तुरंत टाइम से मिल जाती है, ठीक है। तो उसके लिए आपको कहीं और जाना नहीं पड़ता, ठीक है, इसी चैनल की मिल जाती है। अगर हम बात करें नेक्स्ट जाई का, तो जाई का मेरे ख्याल से टारगेट जो होने वाला है ये रहेगा 1.2 का। और उसके अलावा अगर हम जाई में भी यही सेम पैटर्न देखें जो manta में हो रहा है और manta से कंपेयर करें तो manta को तो नहीं पता, बट मैं जाई को लेकर काफ़ी श्योर हूँ कि इसका जो मार्केट कैप है वो मेरे ख्याल से इसमें मेरा जो प्रेडिक्शन है वो इस एरिया का है फाइव फाइव डॉलर का, ठीक है। तो ये देखो बात ऑलरेडी पहले से बना हुआ है फाइव डॉलर का टारगेट, तो मेरे ख्याल से manta will go there और ये easy, sorry Xai will go there and ये ईजिली पॉसिबल है फाइव डॉलर का टारगेट। क्यों जाई को क्यों लेकर क्यों और manta को क्यों नहीं? देखिए जाई में जो है गेमिंग नैरेटिव है, ठीक है, गेमिंग नैरेटिव, ओके, ये पहला तो गेमिंग नैरेटिव है। दूसरा आपका वेब थ्री है, ये सॉरी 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 लेयर थ्री है, ठीक है, तो लेयर थ्री है। अभी तक लेयर टू सॉल्यूशंस आ रहे थे, अब ये लेयर थ्री आ गया, ठीक है, आपके सामने। तो पहला प्रोजेक्ट है इसमें। दूसरा आपका यहाँ पर नोड रनिंग के लिए कई लोगों को यहाँ पर इकट्ठा किया गया था, तो हज़ारों लोगों ने, शायद पच्चीस तीस हज़ार लोगों ने नोड रनिंग के लिए अप्लाई किया था। तो बहुत ज़्यादा कम्युनिटी एंगेजमेंट है, बहुत ज़्यादा कम्युनिटी इन्वेस्टेड है इसमें, मतलब पब्लिक इन्वेस्टेड है, कोई इन्वेस्टर्स तो हैं ही हैं, वो पहले से थे, लेकिन आपकी पब्लिक जो है वो ज़्यादा इन्वेस्टेड हो गई है थ्रू नोड रनिंग। और नोड रनिंग को इन्होंने पब्लिकली प्रमोट किया था, उनको एयर ड्रॉप दिए, कई सारे एयर ड्रॉप, इनफैक्ट इनका चौबीस तारीख को एयर ड्रॉप आ रहा है। मुझे लगता है कि ये बहुत तेज़ भागने वाला है, ठीक है, परफेक्टली पर्सनली मुझे लगता है कि manta से ज़्यादा भागेगा। पाँच डॉलर का टारगेट इसका रहने वाला है, अभी आपको एक ही डॉलर पे मिल रहा है, तो इसमें क्लियर फाइव एक्स मिल सकता है। Okay, so that's it for this video and I will show you guys. मैं सोच रहा हूँ कि एक गेमिंग कॉइन की वीडियो बना दूँ, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था गेमिंग नैरेटिव आने वाला है, गेमिंग नैरेटिव अभी फिर आएगा और उनके टोकन्स मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। That's it for today's video. Do join the Telegram. Thank you so much for watching this video.